अशिक्षित रखा है, ताकि हम इनकी रैलियों में जाते रहे, हम इनके वोट बैंक बनते रहे। हमें पढ़ने नहीं दिया, जानबूझ के सरकारी स्कूल खराब रखे इन्होंने, जानबूझ के इन लोगों ने हमें अनपढ़ रखा। पांच साल में अगर दिल्ली में हमने सरकारी स्कूल ठीक कर दिया तो UP में नहीं हो सकते थे? UP में भी हो सकते थे। करना नहीं चाहते ये लोग, इन्होंने जानबूझ के हमको अनपढ़ रखा है। अब नहीं चलेगा, अब जनता खड़ी हो गई है, अब जनता खड़ी हो गई, अब नहीं चलेगा।
arvind kejriwal, arvind kejriwal
तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश में भी थोड़े दिन पहले, उत्तर प्रदेश में थोड़े दिन पहले मनीष सिसोदिया जी आए। मनीष सिसोदिया जी ने कहा, भाई मैं, हमारी उत्तर प्रदेश में सरकार बनी तो हम स्कूल अच्छे करेंगे। उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री ने शायद, संजय जी, शिक्षा मंत्री ने उनको डिबेट के लिए चैलेंज किया।
जी,
उन्होंने कहा उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री ने कि हमारे तो स्कूल बड़े अच्छे हैं, आके देखो। तो मनीष जी ने सोचा यार चल के देख लेते हैं, हम भी सीख लेंगे थोड़ा। मनीष जी आए देखने के लिए। भाई साहब लखनऊ का पुलिस कमिश्नर भेज दिया कि मनीष सिसोदिया को गाड़ी से नीचे मत उतरने देना। तो इसका मतलब स्कूल ज्यादा ही खराब है। मैं आमंत्रित करता हूं yogi आदित्यनाथ जी को, दिल्ली में आओ, कोई स्कूल देख लो, जिस मर्जी स्कूल में घुस जाओ।
arvind kejriwal, arvind kejriwal, भारत माता की वंदे वंदे।
तो yogi जी ने तो पांच साल सरकार चला ली, इनसे तो स्कूल ठीक हुए नहीं। yogi जी तुमसे ना हो पाएगा, इनसे तो स्कूल ठीक हुए नहीं। अब अगर आपको अच्छे स्कूल चाहिए, अगर उत्तर प्रदेश वालों को अच्छे स्कूल चाहिए, तो एक मौका आम आदमी पार्टी को दे दो, और अगर खराब स्कूल चाहिए तो इनको दोबारा वोट दे देना। अच्छा, दिल्ली में आजकल चौबीस घंटे बिजली आती है जी। जब हमारी सरकार बनी दो हज़ार पंद्रह में तो आठ आठ दस दस घंटे के पावर कट लगते थे। अब हमने दिल्ली में सारी व्यवस्था ठीक कर दी, दिल्ली में अब चौबीस घंटे बिजली आती है। किस किस को पता है दिल्ली में चौबीस घंटे बिजली आती है? आप में से पूछना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश में किस किस को चौबीस घंटे बिजली चाहिए? जरा से हाथ खड़े कर दो, जिस जिसको चौबीस घंटे बिजली चाहिए।
तो पांच साल
बिजली मुफ्त दिलाएगी,
पांच साल में yogi जी से तो हुआ नहीं। yogi जी तो अभी भी, मैंने सुना yogi जी के पहले चार चार घंटे के पावर कट लगते थे, अब yogi जी के टाइम पे आठ आठ घंटे के पावर कट लगते हैं। एक बार और bjp को वोट दे दो, बारह बारह घंटे के पावर कट लगा करेंगे। तो अगर आपको 24 घंटे बिजली चाहिए तो आम आदमी पार्टी को वोट दे देना, और अगर पावर कट चाहिए तो जाके yogi जी को वोट दे देना। दिल्ली में 24 घंटे बिजली मिलती है और भाई साहब मुफ्त बिजली मिलती है।
बिजली मुफ्त दिलाएगी, बिजली मुफ्त दिलाएगी।
मुफ्त बिजली मिलती है। अपने यार दोस्त और रिश्तेदार को फोन कर लेना, यकीन नहीं होगा मेरे को पता है आप लोगों को, आपको लगेगा केजरीवाल झूठ बोल रहा है। भाई साहब जीरो बिल आता है, जीरो बिल तो आता है, वो जीरो होता है, जीरो। उसमें कोई टैक्स नहीं, कोई सर्विस चार्ज नहीं, कोई बिजली की खपत नहीं, कुछ नहीं। ये लेके आया हूं मैं दिखाने के लिए। मेरे को, मैं कई राज्यों में जाता हूं ना, तो लोग कहते हैं केजरीवाल जी आप बोल तो रहे हो लेकिन ऐसा हो सकता है क्या? ये देखो भाई साहब, ये कोई राजवीर है उसका जीरो बिजली का बिल, ये कोई गोयल साहब है उसका जीरो का बिजली का बिल, ये कोई गुलाटी साहब है, ये इतने सारे जीरो बिजली के बिल लाया हूं। जीरो बिजली के बिल आते हैं भाई साहब, 35 लाख परिवारों के दिल्ली में जीरो बिजली के बिल, 24 घंटे बिजली। अब उत्तर प्रदेश में चाहिए नहीं चाहिए बिजली जीरो? चाहिए नहीं चाहिए? हाथ खड़े कर दो सारे जने।
चाहिए,
बिजली के बिल जीरो चाहिए नहीं चाहिए?
चाहिए।
कौन कर सकता है? कौन कर सकता है?
केजरीवाल।
yogi तो नहीं कर सकता। जिस जिसको जीरो बिजली के बिल चाहिए हमको वोट दे देना, और जिस जिसको महंगी बिजली चाहिए yogi को वोट दे देना। और भाई साहब ये आसान काम नहीं है, 24 घंटे बिजली देना और जीरो बिजली जीरो बिल देना, ये कोई चमत्कार ही है भाई साहब, है कि नहीं है? मैजिक है, जादू है, चमत्कार है। तो ये ऊपर वाले ने हमको वरदान दिया है। ये काम केवल केजरीवाल कर सकता है और कुछ नहीं, कोई कोई नहीं कर सकता।
भ्रष्टाचार का एक ही काल, भ्रष्टाचार का एक ही काल।
केवल केजरीवाल कर सकता है जीरो बिजली के बिल और 24 घंटे बिजली। ऊपर वाले का वरदान है। अगर जीरो बिजली के बिल चाहिए, कोई और कहे ना जीरो दूंगा, मान लेना कि उसके बस की बात नहीं है, वो झूठ बोल रहा है। आजकल ये कई पार्टियां, मैंने सुना है कई पार्टियां कह रही हैं जगह जगह जाके, हम भी 300 यूनिट देंगे, हम भी 200 यूनिट देंगे। अरे कोई नहीं देने वाला, ये केवल केजरीवाल दे सकता है और कोई नहीं दे सकता। इसका फॉर्मूला केवल हमको आता है। आज यहां इतने सारे लोग आए हुए हैं, जो जो बेरोजगार हैं जरा हाथ खड़े करो, जो जो बेरो सारे ही बेरोजगार। इन्होंने yogi जी ने नौकरी नहीं दी तुम लोगों को, इन्होंने सपा वालों ने नौकरी नहीं दी, इन कांग्रेसियों ने नहीं दी।
नहीं।
हमको वोट दे दो, हम नौकरी देंगे आपको। और मैं हवा में नहीं कह रहा, दिल्ली में 10 लाख नौकरियां दे के आ रहा हूं, 10 लाख नौकरियां। दिल्ली में 10 लाख बच्चों को, युवाओं को नौकरी दी है। नौकरी देनी आती है। तो बेरोजगार रहना है तो yogi जी को वोट दे देना, नौकरी चाहिए तो केजरीवाल को वोट दे देना। अभी थोड़े दिन पहले मैं अयोध्या में।